नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका eduverse news analysis के अंदर। Today is 26 October 2022 and we are going to discuss The Hindu analysis. आज हम The Hindu की news के analysis करेंगे और साथ में एडिटोरियल्स का भी डिस्कशन करेंगे। ये फर्स्ट पेज है The Hindu का, आप इसे एक बार देख सकते हैं। Rishi Sunak become the Britain's first non white prime minister. तो ये हम लोगों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा खुशी की बात है कि इंडियन ओरिजिन के जो थे वो प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं यूके के, ब्रिटेन के अंदर। तो ये आपको याद रखना है। इनके बारे में हम जल्दी से एक आने वाले टाइम में एक इनकी बायोग्राफी भी लेके आने वाले हैं, तो वो भी हम इनकी बहुत अच्छे से देखेंगे। चलिए आगे मूव करते हैं हम। जो सबसे इंपॉर्टेंट news है आज की वो है ए क्यू आई के ऊपर, एयर क्वालिटी इंडेक्स के ऊपर है। City breathes its cleanest post Deepavali air in 8 years. तो दिल्ली के अंदर अभी तक पिछले 8 साल के अंदर पोस्ट दीपावली के अंदर अभी तक जो है सबसे साफ, सबसे क्लीनेस्ट एयर जो है देखने को मिली है दीपावली के बाद। वरना इसके पहले ऐसा हुआ करता था कि जो एयर क्वालिटी हुआ करती थी बहुत ज़्यादा डिग्रेड हुआ जा, हो जाया करती थी। पर रिसेंटली इन दिस ईयर हमने काफ़ी ज़्यादा सुधार किया है, हमने उस चीज़ के ऊपर वर्क किया और उसका रिजल्ट हमें देखने को मिला। तो चलिए देखें, देखते हैं कि इसमें क्या ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे पहले। तो पहले आपको याद रखना, what do you mean national air quality index क्या होता है। ये 2014 में लॉन्च किया गया था, वन नंबर वन कलर से related, one number one colour and one description, याद रखना है। National air quality index previous year question भी पूछा गया था इसके ऊपर कि नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर कौन-कौन से मेजरमेंट्स और कौन-कौन से पॉल्यूटेंट्स को इंक्लूड किया जाता है। तो उन पॉल्यूटेंट्स के नाम आपको याद होने चाहिए, जैसे कि वो कौन-कौन से हैं, P M ten, particular particulate matter ten, particulate matter two point five, nitrogen dioxide N O two, sulphur dioxide S O two, carbon monoxide C O, ozone O three, ammonia N H three and lead P B. तो ये इनके नाम जरूर से जरूर आपको याद रखने हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इनके नाम अगर याद नहीं है that means आप कहीं ना कहीं लैक करेंगे। तो इनके नाम आप तुरंत याद कीजिए, मेरे साथ याद करना है। देखिए कोई भी आप उठाएंगे तो पी एम टेन आपको मिल जाएगा, पी एम टू पॉइंट फाइव याद रहेगा, है ना। ये तो पर्टिकुलेट मैटर टेन और टू पॉइंट फाइव। चलिए मैं आपको पर्टिकुलर मैटर क्या होता है, कैसा दिखता है वो दिखाता हूँ पहले। तो ये देखिए इसका साइज कितना होता है। अब ह्यूमन का एयर हेयर जो है इंसान के जो बाल हैं फिफ्टी टू सेवन माइक्रोमीटर तक, माइक्रोमीटर इन डायमीटर होते हैं। तो ये ह्यूमन के एयर है उससे कंपेयर किया गया है। आपके जो बाल हैं उससे आप कंपेयर कर सकते हैं कि कितना छोटा होता है। तो ध्यान दीजिए ह्यूमन के ए, ए, जो हेयर है fifty to seven micro micro diameter में होता है, ठीक है। वहीं पे जो उस वो जो हेयर है उस हेयर के one two three four five एक तरीके से जो डायमीटर है उस डायमीटर में पाँच सर्कल बना दीजिए, तो उसमें से जो एक सर्कल निकलेगा ना, ये देखिए एक छोटा वाला सर्कल निकल रहा है। आप ध्यान से अगर इस, इसको देखेंगे, मैं इसको और अच्छे से दिखाता हूँ आपको, है ना, मैं इसको और अच्छे से दिखाता हूँ आपको। जैसे ये जो है पी एम टेन है, तो P M ten dust pollen mould E T micrometer, तो टेन माइक्रोमीटर से भी, टेन माइक्रोन से भी इसका जो डायमीटर है कम, कम है। तो आपके बाल से भी बहुत छोटा है, आपके जो बाल हैं उसके, उससे भी फाइव टाइम्स छोटा है। ये कितना छोटा है? फाइव टाइम्स छोटा है। देन पर्टिकुलर मैटर 2.5 की बात करते हैं। अब ये फाइव टाइम छोटा है, ये जो है पी एम टू पॉइंट फाइव इस पी एम टेन से फाइव टाइम छोटा है, फोर टाइम, वन टू थ्री फोर, तो फोर टाइम छोटा है। तो आपको ये बातें याद रखनी। Combustion particles can exhaust board smoke. तो ये क्या हो जाता है, पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम फाइव क्या है, अपने बॉडी के अंदर जब अपन इनहेल करते हैं, सांस लेते हैं, तो उसके अं-, उस, उसके थ्रू हमारी बॉडी के अंदर क्या हो जाता है, एंटर हो जाता है, जो कि हमें ध्यान से दिखाई भी नहीं देता और हमें समझ में नहीं आता है ना। तो ये चीज याद रखना है। तो इसलिए आपको अब ये दो, दो जो पॉल्यूटेंट के नाम है एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर कितने पॉल्यूटेंट है, दो पॉल्यूटेंट तो आप भूलेंगे नहीं, कौन कौन से, पी एम टेन और पी एम टू पॉइंट फाइव। चलिए ये दोनों आपको याद हो गया, P M ten and P M two point five. अब नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एन ओ टू याद रखना है और एन ओ टू के साथ एस ओ टू याद रखना है। तो ओ टू वाले कौन हो गए, एक नाइट्रोजन हो गया और एक एस हो गया। साथ में कौन सा याद रखना है, याद रखिए सी ओ टू पॉल्यूटेंट नहीं होता है। जनरली क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज करने के लिए दे देंगे कि सी ओ टू एक पॉल्यूटेंट है और है, तो आपको लगेगा हाँ हाँ सी ओ टू एक पॉल्यूटेंट है। तो सी ओ टू पॉल्यूटेंट नहीं होता है, C O two is a green house gas. दोनों में डिफरेंस होता है। ग्रीन हाउस ये गर्मी को ज्यादा पैदा करता है, हीट एब्जॉर्ब करता है सी ओ टू। मीथेन क्या करता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है। तो ये दोनों गैसेस क्या हो गई, वाटर वेपर, जो वाटर वेपर होता है वो सब, ये सब क्या है, ये सभी के सभी ग्रीन हाउस गैसेस हैं, है ना। तो ये इनसे कंफ्यूजन नहीं होना। तो क्या चीज नहीं है ये भी यूपीएससी के अंदर आपको पता होना चाहिए कि ऑप्शन में आ जाए तो आप उसे एलिमिनेट कर सके। तो पीएम टू पॉइंट फाइव आपको याद रहेगा, पीएम टेन याद रहेगा आपको, एनओ टू याद रहेगा, एसओ टू याद रहेगा। कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड की जगह carbon monoxide is an pollutant. तो सीओ, सीओ आपको याद रखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड। उसके बाद ओजोन याद रखना है, ऑक्सीजन स्लेटर क्या है, ओजोन, ओ थ्री।
क्लियर हुआ? फिर अमोनिया और फिर लेड। अमोनिया क्या है? एन एच थ्री अमोनिया है और लेड पी बी। तो एन एच थ्री और पी बी भी आपको ये दोनों पॉइंट याद रखने हैं, अमोनिया और लेड। तो ये काफी बड़े पॉल्यूटेंट हो गए। क्लियर हो गया? तो एट के आपको याद होगा। फिर से एक बार रिवाइज कीजिए मेरे साथ, P M ten, P M two point five, N O two, S O two, C O, O three, N S three, P B. Clear हुआ? तो ये चीजें याद रखनी है। अब इसको सिक्स कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। किसको? एयर क्वालिटी इंडेक्स को सिक्स कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। कौन कौन से? Good, satisfactory, moderately pollutant, very poor pollutant, poor pollutant और सेवर। अब इसको हम देखेंगे ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, ऑप्शन के अंदर आएगा कि ये जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है। तो सीपीसीबी का याद रखना है, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। तो central pollution control board in consultation with IIT का नाम दे देंगे। कौन सी आईआईटी के ने किया है ये? कानपुर। कौन सी आईआईटी ने किया है? कानपुर आईआईटी के द्वारा ये किया गया है, है ना। तो ये नाम याद रखना है। हमने क्या कर दिया, हमने हमने पॉल्यूटेंट के नाम देख लिए, हमने देख लिए। अब हम देखेंगे कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने जो एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स निकाले हैं उसको किस किस कलर से, जैसे अब ये कलर कोडिंग क्यों गई, अगर आपसे मेंस में क्वेश्चन आ जाता है कि ये कलर कोडिंग करना क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों फालतू की चीजें कर रहे हैं हम एयर कलर कोडिंग वगैरह, इसके रीजंस पूछे जाए तो आप क्या बताएंगे? क्या होता है, जो नॉर्मल पब्लिक है वो इतना ज़्यादा क्या होते हैं, एजुकेटेड नहीं है, या कह लीजिए कि सभी लोग इतना टेक्निकल नॉलेज नहीं रखते कि आ, कितने नंबर में क्या होगा, कैसा क्या होगा, वो याद नहीं रख पाते। तो उसके लिए क्या रख करके रखा है कि एक कलर कोडिंग कर दी कि यार ग्रीन है तो गो, बहुत अच्छा, गुड, एयर क्वालिटी वहां की कितनी है, अच्छी है। और आ, हल्का सा ग्रीन है तो वो क्या कह देंगे कि हाँ ये सेटिस्फैक्ट्री, हाँ ठीक है, काम चलेगा। येलो है मतलब मॉडरेट कंडीशन है, एयर की क्वालिटी कैसी है, मॉडरेट है। अगर येलो में से और डार्क येलो हो गया तो क्या है, पुअर क्वालिटी हो गई। अगर रेड हो गया तो क्या हो गया, वेरी पुअर हो गया। और बहुत ज्यादा डार्कर रेड हो गया, ब्राउनिश टाइप का, तो वो क्या हो गया, सिवियर कंडीशन आ गई कि बहुत ज्यादा एयर क्वालिटी जो है डिग्रेडेड है एयर की क्वालिटी। तो इस तरीके से कलर कोडिंग से याद रखना काफी इजी हो जाता है। क्लियर हुआ आपको? चलिए इसके साथ क्या हमने देख लिया, नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के तहत हमने एट पॉल्यूटेंट देखा है। उसके अंदर आप क्या करिए, उसके अंदर चार पॉल्यूटेंट और ऐड कर दीजिए। मतलब उसके अंदर ऐड नहीं करना है, वो जो याद किया है ना हमने, उसमें चार पॉल्यूटेंट ऐड करना है। कौन कौन से? बेंजीन, आर्सेनिक, निकल और benzopyrene. Benzopyrene B A P, particulate face only.
तो ये जब चार ऐड कर देंगे तो ये किसके स्टैंडर्ड्स हैं? ये है सर जी standards, national ambient air quality standards, है ना। तो अपने को 360 डिग्री पढ़ना है, N double A Q S, ये आज न्यूज में है, इसलिए आपको यहीं पे याद कर लेना। ये स्टैटिक है, ये ऐसा मत सोचिए कि करंट है, है ना। ये क्या है, ये स्टैटिक का भी पार्ट है। अब ये स्टैटिक का पार्ट बन चुका क्योंकि ये काफी टाइम से चल रहा है। तो national air, national ambient air quality standard के अंदर कितने पॉल्यूटेंट आते हैं? Total 12। National air quality index के अंदर कितने पॉल्यूटेंट आते हैं? 8 पॉल्यूटेंट। 8 पॉल्यूटेंट कौन कौन से हैं? नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर जो 8 पॉल्यूटेंट है वो कौन कौन से हैं बताइए। सबसे पहले पीएम टेन, पीएम 2.5, ये याद रहेगा आपको, ठीक है। लेड याद रहेगा। अब सीओ ओ टू वाले याद रखने हैं। ओ टू वाले कौन से? सीओ टू होगा क्या? नहीं, सीओ टू नहीं होगा। CO two is a green house gas, तो सीओ टू नहीं हो सकता है ना। कौन सा होगा? कार्बन मोनोऑक्साइड, सीओ होगा, एसओ टू होगा, एनओ टू होगा और ओजोन होगा। SO two, NO two, ozone, CO, carbon monoxide और अमोनिया एन एस थ्री, ये याद रखना। इसके साथ अगर हम, अ, जो national ambient air quality index, अ, स्टैंडर्ड जो बनाया गया है, जो कि किसने सेट किया है? CPCB, central pollution control board ने ही सेट किया है। तो इसके अंदर 12 पॉल्यूटेंट ऐड है, तो ये 8 के 8 तो ऐड है। इसके साथ साथ आर्सेनिक को भी ऐड कर दिया गया है। जनरली, अ, वाटर वगैरह में मिलता है, अ, आर्सेनिक वगैरह। निकल्स को ऐड कर दिया गया है, ठीक है। बेंजोपायरीन को यूज, अ, ऐड कर लिया गया है और बेंजीन को ऐड कर लिया गया। तो बेंजीन इज ए पॉल्यूटेंट, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में 2 से 3 बार आ चुका है पीवाईक्यू के अंदर, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। कंफ्यूज करने के लिए ऐसा पूछ लेते हैं। चलिए आगे चलते हैं अपन और अपना सबसे प्यारा आर्टिकल आज का देखते हैं एडिटोरियल डिस्कशन के अंदर, renewable energy revolution rooted in agriculture. आखिर क्या है इस आर्टिकल के अंदर? इस आर्टिकल के अंदर हम देखेंगे कि क्या हमने अपने जो प्रॉब्लम्स थी उस प्रॉब्लम को हमने क्या बना लिया, हमने एक अपॉर्चुनिटी बना ली, जो कि हम हमेशा करते हैं। We make our problems into an opportunity. कैसे, चलिए देखते हैं। अब इन, यहाँ पे ये, अ, लिखने वाले जो हैं ये नीति आयोग के मेंबर्स हैं, रमेश चंद्र जी, और ये जो सेकंड नंबर पे हैं ये असिस्टेंट, असिस्टेंट हैं F A O, F A O के अंदर, India के रिप्रेजेंटेटिव हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो ये बहुत अच्छे लोग हैं और इन्होंने बहुत अच्छा आर्टिकल ये लिखा हुआ है, बहुत प्यारा आर्टिकल है, इसको आपको जरूर से याद करना है, इसके पॉइंट्स छांटने हैं और आंसर राइटिंग में इंक्लूड करना है। कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा। The beginning of the, uh, renewable energy revolution rooted in agriculture. अगर जो रिन्यूएबल एनर्जी जो है रेवोल्यूशन हो रहा है वो किस, किस चीज के अंदर रूटेड है, वो एग्रीकल्चर के अंदर रूटेड है। कैसे सर, एग्रीकल्चर और रिन्यूएबल एनर्जी का कनेक्शन कैसे हो रहा है? बिल्कुल बहुत अच्छा कनेक्शन हो रहा है, क्योंकि पहला बायो एनर्जी प्लांट हमारे India के अंदर प्राइवेट कंपनी जो है संगरूर के अंदर, संगरूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, पंजाब के अंदर इसको लगाया गया है। पहला याद रखिएगा, पहला। तो ये क्वेश्चन आपसे स्टेट यूपीएससी में नहीं पूछेगा, but in state PCS examination और वन डे एग्जामिनेशन के अंदर आपसे पूछा जा सकता है, है ना। तो ये याद रखिएगा। अब सीबीजी की बात हो रही है, कंप्रेसर बायोगैस, याद रखिएगा सीबीजी कंप्रेसर बायोगैस, जो आप लोगों ने सुना होगा कि नवंबर दिसंबर के महीने में क्या होता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर महीने में क्या होता है कि जो पैडी रहती है, है ना, और जो बचा हुआ उनका क्रॉप्स का रेसिड्यू रहता है उसको क्या करते हैं, आग लगा देते हैं, है ना। स्टबल जो स्टबल्स वगैरह बचते हैं उसमें आग लगाते, आग लगाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, प्रॉब्लम हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा एयर क्वालिटी गिर जा, गिर जाया करती थी, पॉल्यूटेंट बहुत तेजी से बढ़ जाया करता था। तो हमने क्या किया, हमने इसका सॉल्यूशन भी निकाला, साथ में सॉल्यूशन नहीं निकाला, सॉल्यूशन के साथ साथ हमने इसको एक अपॉर्चुनिटी बनाया और उससे जो पैडी वगैरह थी, उसके जो रेसिड्यू वगैरह थे, उससे हमने क्या कर लिया, उससे हम रिन्यूएबल एनर्जी बनाने लग गए। हमने उससे क्या बना दिया, कंप्रेस्ड बायोगैस का हमने स्टार्ट कर दिया बनाना पैडी स्ट्रॉ वगैरह से। कैसे, वो हम देखेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि क्या क्वालिटी मेजर्स हमने लिखे, जो कि सी ए क्यू एम अभी हमने बात कर ली, एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के वगैरह की, कि कौन कौन से पॉल्यूटेंट होते हैं इसके अंदर। ओके, नाउ इसके अंदर हम सबसे पहले देखेंगे कि एक्स सेटू मेजर्स हमने क्या क्या लिए। एक होता है एक्स सेटू मेजर्स और एक होता है in situ measures. Ex situ measures मतलब हम उस फार्म लैंड से जहां पे मैं बात कर रहा हूं उस जगह से बाहर निकल के हमने क्या काम किया, उसे हम कहते हैं एक्स सेटू मेजर्स। और इन सिटू मतलब हमने वहीं पे क्या काम किया वो हो गया इन सिटू मेजर्स, है ना। जैसे कि हमने क्या किया, टू, टू जी एथेनॉल प्लांट्स वगैरह लगाए, सी बी जी वगैरह हमने आ, उसके प्लांट्स वगैरह लगाए, जो अभी हमने बात किया ना, पहला प्लांट लग गया, इंडस्ट्रियल बॉयलर्स वगैरह आए वेस्ट टू एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये सारे क्या हैं, एक्स सेटू मेजर्स हैं, है ना, स्टबल बर्निंग को हमने रोकने के लिए। लेकिन ये पहले क्या हो गया था, पहले ऐसा हो गया था कि इसकी स्टबल बर्निंग को बैन कर दिया था, ये सब हो रहा था। देखिए बैन करना कुछ समय के लिए सही है, लेकिन आप कितना भी बैन कर लीजिए वो लोग लोग ये चीजें फिर करने लग जाते हैं, जिनके पास सॉल्यूशन नहीं है वो तो करेंगे ही। तो हमें बैन करना अल्टीमेट सॉल्यूशन नहीं हो सकता है। हमें क्या करना चाहिए, लोगों को अवेयर करना चाहिए, एक प्रोजेक्ट निकालना चाहिए, लोगों को अवेयरनेस प्रोग्राम निकालना चाहिए, लोगों को अवेयर करना चाहिए। उनको अवेयरनेस के साथ साथ सिर्फ अवेयर करना भी इंपॉर्टेंट नहीं है, अवेयरनेस के साथ साथ सॉल्यूशन लेके आना इंपॉर्टेंट है, उन्हों, उनको इजी पड़े। तो हम क्या सॉल्यूशन लेके आए, देखिए बहुत बहुत ऑथेंटिक और बहुत प्यारा सॉल्यूशन लेके आए कि हमने क्या किया, हम उनसे ये चीजें खरीदने लग गए। तो साढ़े चार सौ से हजार रुपए के समथिंग समथिंग जो है उनको जो उनका जो रेसिड्यू बचता था वो अब हम क्या करने लगे, हम उसको परचेस करने लगे। उस परचेस से हमने क्या बना लिया, उस परचेस से हमने एनर्जी कन्वर्ट करने लगे, बायोगैस बना ली, है ना। तो दो तरीके से काम हो गया कि जो उनकी जो जो फार्मर्स थे उनकी एक तो इनकम इंक्रीज हो गई, उनको लगा जो हम पहले जला दिया करते थे अगर अब इसे हम बेच देंगे तो हमारा ही फायदा है, तो पहला उनको ये फायदा हो गया, है ना।
सेकंड क्या हुआ, सेकंड उनको एक क्या होगी, रिन्यूएबल एनर्जी हम तैयार कर पा रहे हैं, तो हम एक पॉजिटिव क्रिएशन की ओर भी बढ़ रहे हैं। तो ये काफी अच्छा आर्टिकल है जिसके अंदर पूरा इस चीज को डिस्कस किया गया है कि कैसे कैसे हम क्या क्या चीजें निकली हैं, कौन कौन से इनिशिएटिव, जैसे इनिशिएटिव कौन सा है, सतत इनिशिएटिव आपको याद रखना है, sustainable alternate towards affordable transportation. तो सतत, सतत इनिशिएटिव के अंदर हमने क्या टारगेट्स लिए हैं, उस टारगेट्स को आपको देखना है। जैसे थर्टी परसेंट राइस जो प्रोड्यूस होता है, स्ट्रॉ प्रोड्यूस होता है, पंजाब से निकल के आता है, है ना। फाइव परसेंट सीबीजी प्रोडक्शन यहाँ से, जो थर्टी परसेंट राइस जो निकल के आता है, जैसे एक एकड़ का लैंड है, ठीक है, एक एकड़ के लैंड से पंजाब के अंदर जो एक एकड़ की लैंड है वहाँ से जो प्रोडक्शन होता है उसमें से लगभग थर्टी परसेंट जो स्ट्रॉ है, थर्टी परसेंट स्ट्रॉ जो प्रोड्यूस होता है एक एकड़ लैंड से, India मतलब एक तरीके से पंजाब से, उस लैंड से थर्टी परसेंट से जो हम क्या कर सकते हैं, फाइव परसेंट की सीबीजी बना देते हैं, कंप्रेस्ड बायोगैस हम तैयार कर सकते हैं। तो ये एक डेटा है, आप चाहें तो याद रख सकते हैं, चाहे तो ना याद रख, याद कर ले रखेंगे तो आपका ही फायदा है, आंसर राइटिंग में कहीं पे भी पुट कर सकते हैं, पर ज्यादा फैक्ट्स याद नहीं भी करना है आपको, है ना। तो जैसे मैंने बताया था कि फोर्टी सिक्स की रुपीज जो है पर केजी जो है सतत इनिशिएटिव के अंदर पैडी का जो है क्रॉप रखा गया है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं हम। ये एक तरीके से आप लिख सकते हैं विन विन सिचुएशन है। अब कुछ गवर्नमेंट के इनिशिएटिव, जैसा कि हमने पहले बताया था कि हम आर्टिकल, सिर्फ आर्टिकल्स को नहीं याद रखना है, आर्टिकल्स के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी देखेंगे। तो कुछ इनिशिएटिव्स हैं, आप जाके इसको मैं पीडीएफ शेयर कर दूँगा, तो आपको ये चीजें रीड करना है, पढ़ना है साथ में। जैसे कि पीएम कुसुम योजना क्या है, है ना, इसके अंदर क्या किया गया है, किसने लॉन्च की सबसे पहले तो ये याद रखना है, ministry of new and renewable energy ने, ये मिनिस्ट्री आ जाता है। यूपीएससी के अंदर एक ऑप्शन मिनिस्ट्री का जरूर रहेगा। हाँ, एक आपको ट्रिक बता देता हूँ, 95% केसेस में ऐसा होता है क्या कि जो भी यूपीएससी मिनिस्ट्री देता है वो हमेशा क्या देता है, गलत देता है, है ना। तो 95% केसेस में देखा गया, बट आपको याद रखना है, ऐसा नहीं कि आग बंद करके आ जाइए। हाँ, इनके हिसाब से क्वेश्चन नहीं आ रहा और आप ऐसी कंडीशन में है कि आप नहीं निकलने वाला है, तो आप वहाँ पे ब्लाइंड केस में जा सकते हैं कि मिनिस्ट्री यूपीएससी गलत ही देगा, है ना, क्योंकि जनरली अभी तक के क्वेश्चन में ऐसे ही देखने को मिला है। May be future in future वो चेंज कर दे, वो अलग बात है। तो जो पीएम कुसुम योजना है उस इसके तहत क्या किया गया है, पीएम कुसुम योजना के तहत इंस्टॉलेशन किया गया है ऑफ ग्रिड सोलर पंप का रूरल एरियाज के अंदर। तो रूरल रूरल एरियाज के अंदर ये पीएम कुसुम लागू हुए है। सेकंड क्या है, PIL PIL scheme, production link incentive, incentive दिया जाएगा अगर आप आ, सोलर से रिलेटेड हाई एफिशिएंसी सोलर से रिलेटेड कुछ भी मॉडल वगैरह का जैसे इंसेंटिव ऑफ 4500 करोड़ का इसके तहत जो है लॉन्च किया है गवर्नमेंट ने कि अगर आप कुछ भी ऐसी चीज़ें बनाते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं और उससे उसकी प्रोडक्शन India के अंदर बढ़ाते हैं जो कि सोलर पावर प्लांट या ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड है, तो आपको क्या दिया जाएगा, इंसेंटिव दिया जाएगा, है ना। ये हो गया। Solar power park, park, solar park scheme क्या है, यहाँ पे लार्ज स्केल ग्रिड का कनेक्शन हो रहा है। पीएम कुसुम के अंदर क्या था, installation of off grid rural area के अंदर, है ना। इसके अंदर क्या है, सोलर पार्क स्कीम के अंदर क्या आ जाएगा, सोलर पावर ग्रिड के अंडर जो हो जाएगा, इसके अंदर आ जाएगा कि लार्ज जो लेवल पे ग्रिड है 40 गीगावाट कैपेसिटी तक डेवलप करने के सोलर पार्क हम बनाने की कोशिश करेंगे, ultra mega power solar projects को। सेकेंड है रूफ टॉप सोलर प्रोग्राम, याद ही होगा। इन सब के क्या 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 करना है, मैक्सिमम आपको नाम याद रखना है कि ये किस चीज से रिलेटेड है, है ना। तो जिसको आप मेंस में आप पुट कर सको। मेंस में आपको इतना डिटेलिंग नहीं करनी है कि आप सबके नाम लिखना बैठेंगे, है ना, मतलब नाम लिखने के साथ क्या क्या करता है क्या नहीं करता है। हाँ, अब ये क्या है, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये प्रीलिम्स के लिए आप इसको देख सकते हैं कि क्या क्या है, एक एक लाइन देखना, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक एक लाइन, है ना। तो रूफ टॉप के अंदर क्या करेंगे कि फोर गीगावाट का असिस्टेंट देंगे सोलर, अगर आप अपने घर में छत में लगवाना चाहते हैं सोलर प्लांट, प्लांट बोल रहा हूँ मैं, सोलर प्लेट वगैरह, जिससे आप रिन्यूएबल एनर्जी अपने घर में ही तैयार कर सकें, तो वो आपको असिस्टेंट दी जाएगी। फिर C P S U centre public sector undertaking के अंदर 12 गीगावाट grid connected, grid connected solar PV की प्रोजेक्ट्स को लगाया गया है। हाइड्रोजन मिशन है, इस तरीके से नेशनल हाइड्रोजन मिशन, इसको भी आप देख लेंगे। ग्लोबल हब ग्रीन हाइड्रोजन को बनाने की बात की जा रही है, इसके अंदर प्रोडक्शन को और एक्सपोर्ट दोनों की बात की जा रही है। यहाँ पे हाइड्रोजन मिशन के तहत प्रोडक्शन भी किया जाएगा और एक्सपोर्ट भी किया जाएगा, तो ये याद रखना है। कभी कभी क्वेश्चन में आ जाएगा सिर्फ प्रोडक्शन किया जाएगा तो नहीं, एक्सपोर्ट भी इसके अंदर इंक्लूड है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस India का इनिशिएटिव है, India ने ही ये इनिशिएटिव लिया था इंटरनेशनल लेवल में, इंटरनेशनल फोरम के अंदर इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है एक तरीके से, है ना, तो इसको याद रखना है। रिसेंटली वन जीरो फर्स्ट मेंबर कौन सी है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, बताइए, USA, United State of America. No ओसवोक, ओसवोक क्या है, ओसवोक जॉइंटली रिलीज किसके द्वारा इसको किया गया है, India, यूके और कॉप 26। सीओपी जो अभी 26 हुआ था उसमें India ने और किसने, यूके ने जॉइंटली मिलके ये इनिशिएटिव निकाला था ग्लासगो के अंदर, ठीक है। National wind solar hybrid policy क्या है, national wind solar hybrid policy के तहत 2018 में promotion of large grid connected wind solar PV जो हाइब्रिड है उनको कनेक्शन, उनकी यूटिलाइजेशन बढ़ाने की यहाँ पे बात की जा रही है। National offshore wind energy policy क्या है, इस पॉलिसी के अंदर क्या किया जाएगा, जो ऑफशोर से क्या समझते हैं आप, ऑफशोर मतलब एक तरीके से आप ऐसा समझिए कि आपका देखिए ये, ये हो गई हमारी क्या कोस्टल लाइन, है ना, कोस्टल लाइन हो गई, ये वाटर बॉडी हो गई। अब यहाँ पे जो ऑफशोर रहेगा, है ना, यहाँ पे जो आपके प्लांट्स लगे रहेंगे, एक तरीके से विंड एनर्जी के जो विंड मिल वगैरह लगे रहेंगे, वो यहाँ पे लगे रहेंगे, वो जो आएगा वो क्या हो जाएगा, ऑफशोर हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे जो coastal area national offshore wind energy policy notify 2015 में किया गया। ऑब्जेक्टिव क्या है, डेवलप करना ऑफशोर विंड एनर्जी को India एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर। India के जो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कितना होता है, है ना। ये देखिए लिखा भी हुआ 7600 किलोमीटर की जो हमारी कोस्ट लाइन है, उस कोस्ट लाइन के अंदर आज बाज जो होता है अपना क्या होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो उसमें अपने को ये प्रोजेक्ट इंस्टॉल करना है और इसको बढ़ाना है, ये हमारी पॉलिसी है, है ना। फिर सेकंड अगला क्या है, programme energy for urban industrial agriculture waste residue, residue को एग्रीकल्चर जो वेस्ट निकल के आ रहा है उस सबको लेके आना है, उसके तहत हमको बाकी चीज़ों को करना है। जैसे कि अभी हमने एग्रीकल्चर वेस्ट से क्या किया, हमने एक प्रोडक्ट सीबीजी, अभी जो हमने आर्टिकल पढ़ा वो वही है, कॉम्प्रेस बायोगैस तैयार कर रहे हैं ना, तो ये सारी चीज़ें इनसे निकल, तो जितने भी एग्रीकल्चर वेस्ट निकलता है उसको हम किस किस तरीके से सही यूज कर सकें, वो इस आर्टिकल के अंदर हमने सीखा और इसको हम अलग अलग आंसर के अंदर अपने पुट कर सकते हैं। क्लियर, चलिए आगे चलते हैं। देखिए the heaviness of rocket why it matters in space flight, ये जो है इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, तो एक छोटा सा आर्टिकल है, इसको आप डिस्कस कर लेते हैं अपन, है ना। सबसे पहले इसमें हम बैकग्राउंड देखते हैं, अभी लॉन्च किया हो एक्चुअली कंटेक्स्ट आप देख लीजिए कि अभी सतीश धवन स्पेस सेंटर से श्रीहरिकोटा से हमने एल वी एम थ्री को लॉन्च किया है। एल वी एम थ्री क्या है, हैवीएस्ट रॉकेट है, launch heaviest rocket launch vehicle है मार्क थ्री। पहले इसको किस नाम से जाना जाता था, जी एस एल वी नाम से जा, जाना जाता था, है ना, G S L V mark three के नाम से जाना जाता था, एम के थ्री, है ना। अब इसको हमने नाम चेंज करके क्या कर दिया, एल वी एम थ्री। तो ये याद रखना है ना, ये इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, काफी अच्छा आर्टिकल है। अब इसके तहत हमने किया क्या है सर, ये तो लॉन्च होते रहते हैं, इसमें ऐसा क्या खास इंपॉर्टेंट है जो आप इसको डिस्कस कर रहे हैं और ये यूपीएससी के लिए कैसे इंपॉर्टेंट हो गया। देखिए एल वी एम थ्री जो है इसने क्या किया, 36 सैटेलाइट जो यूके बेस का वन वेब एक सैटेलाइट कम्युनिकेशन कंपनी है उसको लो अर्थ ऑर्बिट में पहुंचाया है। मतलब हमने क्या कर दिया, हमने अब कमर्शियल वे में इसको करना स्टार्ट कर दिया है, है ना। तो ये एक हमारा एक तरीके से आमदनी का एक हिस्सा भी बन गया है ना, तो ये भी याद रख सकते हैं आप। एल वी एम जो थ्री है लार्जेस्ट एवर पेलोड है, अभी तक सबसे ज्यादा लगभग छह टन, याद रखिए छह टन।
कैपेसिटी को हम जब ऊपर लेके जा रहे हैं तो एक बहुत हैवी सैटेलाइट को हम ऊपर लेके जा रहे हैं। तो India into the global commercial launch service market के अंदर India की एंट्री हो चुकी है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। India into into the global commercial launch service market. Clear? L V M three M two mark second जो हम देखेंगे वो ये है, प्रीवियसली नोन है G S L V mark three के नाम से पहले जाना जाता था, जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया। थ्री स्टेज लॉन्च व्हीकल है ये, कि, कि, कौन से कितने स्टेज है ये? थ्री स्टेज है, है ना, तो ये याद रखना, ये थ्री स्टेज है। इसके अंदर, अ, comprising of L one one zero liquid stage, ये याद नहीं रखना है आपको कि क्या नाम है, एल वन वन जीरो है, हाँ ये है लिक्विड स्टेज है इसके अंदर। और कौन सा स्टेज है इसके अंदर? क्रायोजेनिक स्टेज है। तो ये पूछा जा सकता है कि क्या ये लिक्विड और क्रायोजेनिक दोनों है या सिर्फ लिक्विड है? तो ये लिक्विड स्टेज और क्रायोजेनिक स्टेज दोनों है, याद रखना। वन ऑफ द हाईएस्ट है, हैवीएस्ट, सॉरी हैवीएस्ट है, आठ हजार केजी तक ये सैटेलाइट को कैरी कर सकता है। हमें अभी हमने सिक्स टन का भेजा है, है ना, तो आठ हजार केजी तक के ये कैरी कर सकता है सैटेलाइट, ये याद रखना है। और ये पेलोड को इतना पेलोड करके, अ, सैटेलाइट मतलब अपने जो ऑर्बिट है वहां पे भेज सकता है। ओके, तो ये थी। अब वन वेब देख लेते हैं। वन वेब के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन याद रख लीजिए कि ग्लोबल कम्युनिकेशन नेटवर्क है, किसका है? India का नहीं है ये, किसका है? यूके का है। Okay, connecti-, connectivity of the government and businesses, India के अंदर से India का Bharti enterprises is a major investor. तो India का जो भारती इंटरप्राइजेस इसके अंदर मेजर इन्वेस्टर है, सी-, एक बहुत बड़ा शेयर होल्डर है वन वेब का। तो ये थोड़ा सा याद रख सकते हैं आप चाहें तो, वैसे इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। लो अर्थ ऑर्बिट क्या होता है? जो अर्थ है उसके जो सबसे लोवेस्ट ऑर्बिट है वो लो अर्थ ऑर्बिट करता है, जहां पे अपने सैटेलाइट्स वगैरह भेजते हैं, है ना, वो सर्कुलर अराउंड द अर्थ करता है। अब देखिए जी एस जियो सिंक्रोनाइज जो अर्थ ऑर्बिट होता है वो ऐसा होता है कि आपकी जो अर्थ है जनरली ये होता है, ये सपोज ये अर्थ ले लीजिए आप, ऐसा ले, चलो मैं अच्छे से दिखाता हूँ आपको, ये अर्थ हो गई है ना, and this is your our earth, और ये जो हो गया ये हमारा ऑर्बिट हो गया, क्लियर। अब इस अर्थ से जिस तरीके से इसकी स्पीड है, सपोज अर्थ की एक रोटेशन स्पीड है, है ना, अर्थ इस तरीके से रोटेट कर रहा है, अर्थ की एक पर्टिकुलर स्पीड है सपोज एस, ओके, हम सैटेलाइट यहां से भेजेंगे कहां पे, यहां पे, ओके, ये हमने ये इस ऑर्बिट में भेज दिया, और हम इसकी स्पीड कितनी रखेंगे, एस, मतलब अर्थ की स्पीड और इसकी स्पीड को हम सेम रखेंगे। ऐसा क्यों करेंगे? जिस तरीके से क्या हो जाए अर्थ के साथ साथ ये भी ऐसे राउंड शेप में घूमता जाए, है ना, तो ये हो, ये क्या हो जाएगा फिर इसका जो मतलब चेहरा है हमेशा यहाँ पे रहेगा, तो ये यहाँ पे फोकस कर पाएगा हमेशा इस एरिया में। तो जब ये इस एरिया हमें हमेशा फोकस कर पाएगा तो ये एरिया क्या हो जाएगा, हम इस एरिया में हमेशा फोकस कर पाएंगे। तो जनरली क्या होता है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट हो गई या फिर कोई इस तरीके से, जैसे आप देखते होंगे ना कि मैप वगैरह दिखता है आपके गूगल अर्थ वगैरह, ये सारी चीज़ें, ये सब और जो है इसी चीज़ से यूज होता है, इसी सैटेलाइट, ये, ये इसकी जो सैटेलाइट है सब इसी तरीके से काम करती हैं, ठीक है। कम्युनिकेशन हो गए, मिलिट्री रिकॉग्निशन हो गए, स्पाई वगैरह करने हो गए, इमेजिंग एप्लीकेशन, ये सारे के सारे इसी एप्लीकेशन में बेस्ड हैं, लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट के अंदर बेस्ड हैं, जो कि जनरली लो अर्थ, अगर आपसे पूछते हैं कि वो ये लो अर्थ ऑर्बिट कितनी, कितने एरिया में है, मतलब कितने किलोमीटर दूर है, तो आप क्या बताओगे, ये अप्रॉक्सीमेटली 200 किलोमीटर से लेकर 2000 किलोमीटर के बीच में है। याद रखिएगा 200 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर तक है। लो अर्थ ऑर्बिट कितना है, 200 किलोमीटर टू 2000 किलोमीटर तक। ओके, ये समझ में आ गया। चलिए अब लास्ट डिस्कस करते हैं मैप। सबसे पहले लास्ट में देख लेते हैं हम, फटाफट आप मैप में आ जाइए। अब इसमें आपको शायद थोड़ा सा, अ, अच्छे से दिख नहीं रहा होगा, पर मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। ये है हमारा प्यारा भारत का उत्तराखंड, प्यारा सा उत्तराखंड, आपको नाम दिख रहा होगा, है ना। ये हो गया हमारा उत्तराखंड, मैप में देखिए आप। अब उत्तराखंड बाउंड्री शेयर करता है, जी हाँ, उत्तराखंड इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है, किससे? ये हो, ये है चाइना, है ना, ये चाइना है, चाइना से हम बाउंड्री शेयर करते हैं डायरेक्ट। अब चाइना से बाउंड्री जो शेयर करते हैं वहां पे देखिए यूपीएससी के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है पासेस जो हैं, इस तरीके से जो मैपिंग जो है आप एक दिन में मैपिंग नहीं कर सकते, इस बात को याद रखिए। आपको डेली थोड़ा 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 करना होगा जिससे आप याद रख पाए। अब स्टार्टिंग में आते हैं तो एक ये पास है हमारा, ये कौन सा पास है, ये मुलिंग ला पास है, या लिख लीजिए अगर आप चाहें तो इसको मैपिंग बना भी सकते हैं। ये है मुलिंग ला। देखिए ला का मतलब ही क्या होता है, पास। तो कहीं पे भी ला लिखा रहे तो इसका मतलब क्या है, पास है। तो मुलिंग पास है या फिर मुलिंग ला पास, दोनों कह सकते हैं आप। सेकंड नंबर पे आप ऊपर से नीचे की ओर हम आ रहे हैं, है ना, ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं, बॉर्डर बॉर्डर में पहले चल के आ रहे हैं, फिर अंदर देखेंगे, है ना। तो जो हमें कनेक्ट कर रहा है ये पास ऐसा है कि हम उत्तराखंड से चाइना इस पास के थ्रू जा सकते हैं। अब सर ये पासेस होती क्या है, पासेस ऐसा समझ लीजिए कि इसके आजू बाजू क्या है, ये बहुत बड़े बड़े ऐसे पहाड़ हैं, पठार हैं, है ना, जिनको आप पहाड़ को पास नहीं कर पाएंगे। तो ये पहाड़ के बीच में एक रास्ता निकला हुआ जिसे हम पास कहते हैं। क्लियर हुआ यहाँ पे पॉइंट? चलिए आई होप आपको चीजें क्लियर हो रही होंगी, है ना, धीरे धीरे। तो ये है क्या है, मुलिंग ला पास है। हम क्या आ रहे हैं, हम ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं। ऐसा बनाने के लिए आ सकता है यूपीएससी के अंदर कि ऊपर से नीचे आप क्रोनोलॉजी ऑर्डर में लगाइए। फिर सेकंड नंबर पे है हमारा Mangsha pass, M A N G S H A, Mangsha Dhura pass, Mangsha Dhura pass, ये याद रखना है, है ना।
दूसरे नंबर पे। फिर थर्ड नंबर पर आ जाते हैं। थर्ड नंबर पे क्या है? मना पास। माना पास जो है ना, M A N A. Third number पे कौन सा है हमारा? माना पास, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पे कौन सा है हमारा? तीसरे नंबर पे है नीति पास। ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा गया है पीवाईक्यू में। माना पास और नीति पास दोनों इंपॉर्टेंट। माना पास, फिर नीति पास, फिर लिपू लेख पास। लिपू लेख तो आप जानते ही होंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्राई जंक्शन पे है, इसके ऊपर डिस्प्यूट भी पिछले दो साल से चला आ रहा है, तो ये लिपू लेख पास तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये याद रखना है। ऊपर से हम चलते हैं मुलिंगला पास, एक बार फिर से पढ़िए मेरे साथ, मुलिंगला पास, मंगशा, मंगशाधुरा पास, फिर, फिर कौन सा पा, पास है, फिर मनाला पास, नीतिला पास, M N L, M N O P Q R S T है ना, एम एन एम एन याद रखिएगा, फिर लिपुला, लिपुलेख पास है ना, मनाला पास, नीतिला पास और लिपुलेख पास। ये हो गया बॉर्डर के सारे पासेस। एक पास आप अंदर का याद रखिएगा, कौन सा पास है वो? वो है Trailas pass, T R A I double L, Trailas pass. तो ये एक अंदर का पास है, इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप पढ़ लेंगे तो ठीक रहेगा आपके लिए। नाउ अभी क्यों न्यूज में ये सारी चीजें? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया है, यहाँ पे मनाला पास को जो अभी हम देख रहे हैं, मनाला विलेज जो है और मनाला पास, ये देखिए मना पास, ये ये वाला मना, यहाँ पे एक मना पास पास विलेज है, तो इसको कनेक्ट किया है, है ना, इसको कनेक्ट किया मतलब इसको इनॉग्रेट किया है डुंगरीला पास से। ये जो डुंगरीला पास है, डुंगरीला पास से इसको कनेक्ट किया है। एशियन ट्रेड हुआ करती थी ये इंडो चाइना बॉर्डर की, ठीक है। तो डुंगरी जो, डुंगरी जो ला, डुंगरी ला, डुंगरी ला जो है, जो मनाला है, अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि मनाला सर क्या है, मनाला जो पास है उसको एंशिएंट टाइम में क्या बोलते थे, डुंगरी ला भी बोलते थे। तो इसको कनेक्ट किया है इंडिया चाइना बॉर्डर को उत्तराखंड में, तो ये आपको याद रखना है। ये किसके पास है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के पास है। तो एक चीज और आपको यहाँ से पता चल गई कि उत्तराखंड में ही क्या है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व। तो ऐसे अब धीरे धीरे चीजें याद रखी जाएंगी। अगर एक एक चीज भी याद रखते हैं तो आपको चीजें याद हो जाएंगी धीरे धीरे करके, है ना। तो बस ये याद रखना है। एक ये देखिए देसा की लोकेशन याद रखिए, गुजरात के अंदर भुज ये है, ये भुज है, है ना, ये जामनगर है, ये दो याद रखिएगा, भुज, जामनगर, ये गुजरात। यहाँ पे जस्ट राजस्थान का बॉर्डर रखता है और यहाँ से पाकिस्तान पास पे पड़ता है, है ना। तो ये देसा याद रखिएगा। देसा क्या है, देसा एक तरीके से एयरफील्ड है। एक देसा एयरफील्ड को बनाया गया है, यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया है गुजरात के अंदर, वेस्टर्न बॉर्डर के अंदर, पाकिस्तान जो है क्लोज है वेस्ट गुजरात, जो पाकिस्तान का वेस्टर्न बॉर्डर है वहां से काफी क्लोज है, है ना। तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी और हमारे इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर?
अभी एक छोटी सी न्यूज़ हम सबको पता है कि यूके के अंदर इलेक्शन हुए थे, है ना, इंग्लैंड के अंदर, तो वहाँ पे ऋषि सुनक जी जो हैं प्राइम मिनिस्टर बन के आए हैं। तो इनके ऊपर हम आगे एक बायोग्राफी लेके आएंगे, है ना। तो ऋषि सुनक जी के ऊपर बायोग्राफी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये इंडियन ओरिजिन है, है ना, इनके जो फादर और मदर हैं, जो पेरेंट्स हैं, दोनों के दोनों ही India से रिलेटेड हैं, है ना, इंडियन डिसेंट के हैं। तो ये आपको याद रखना है। तो इनके बारे में हम डिटेल में लाएंगे, तो उसको घबराने की जरूरत नहीं। तो चलिए अभी का इतना ही। Thank you, thank you very much for the discussion.